जय Shri Krishna viewers, welcome to Astro Intelligence videos. दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र को हम धर्म के साथ लेते हैं, मगर जब धर्म साइंस के साथ मिलता है और साइंस भी वो जो लॉजिक्स के ऊपर बेस्ड है, जब ये कॉम्बिनेशन बनता है तो एक खूबसूरत रिसर्च का जन्म होता है। आज की वीडियो में दर्शकों, मैं इसी तरह की एक इंपॉर्टेंट रिसर्च आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र में हम पढ़ते हैं कि कुछ प्लैनेट्स जिसमें शनि आ जाता है, Jupiter आ जाता है और मंगल आ जाता है, इन तीन प्लैनेट्स को स्पेशल दृष्टियां अकॉर्ड की गई है ऋषियों द्वारा। अब ऋषियों द्वारा जो चीज बोली गई, हम उसको विश्वास के रूप में देखने लग जाएं, उसको अंधविश्वास के रूप में देखने लग जाएं, जो किताबों में लिखा हम उसको वर्ड टू वर्ड मानना शुरू कर दें। दर्शकों, ये साइंस इस चीज को नहीं मानती। साइंस कहती है कि हर चीज को आप लॉजिकली इवेल्युएट करो, उसको तर्क की कसौटी पर कसो। सो दर्शकों, जब हम इस चीज को तर्क से जोड़ने का प्रयास करते हैं तो दृष्टि का मतलब क्या होता है? साइंस कहता है कि दृष्टि यानी कि देखने के लिए एक कोई इंस्ट्रूमेंट चाहिए, कोई टूल चाहिए। जैसे हमारी आंख देखने का एक टूल है, आप कह सकते हो कैमरा है, कैमरे के अंदर एक लेंस है, लेंस वो एक टूल है जिसके माध्यम से लेंस बाहर की दुनिया को कैप्चर करता है। इसी तरीके से हमारी ह्यूमन आई किसी भी चीज को देखती है, चाहे वो लेंस है या ह्यूमन आई है। दर्शकों, दोनों की एक लिमिट है, एक कैपेबिलिटी है कि हम कितना देख सकते हैं। यानी कि हम इसको कह सकते हैं कि एक स्पेक्ट्रम है जो हर इंसान आंख के उस टूल के द्वारा कैप्चर कर सकता है। हमारी आंख कितना देख सकती है, कैमरे का लेंस कितना देख सकता है। साइंस ने इस सब्जेक्ट को बहुत क्लियरली और सच्चाई के साथ हमारे सामने रखा है।
अब हम इस साइंस के कॉन्सेप्ट को, दृष्टि के कॉन्सेप्ट को और ऋषियों द्वारा दी गई किसी भी प्लेनेट की स्पेशल दृष्टि को, इन दोनों को जोड़कर देखने का प्रयास करेंगे और जो लॉजिकल कंक्लूजन निकलेगा। दर्शकों, रिसर्च यही होती है कि हम चीजों को मिलाएं, देखें कि उसमें से क्या निकलता है। सो दर्शकों, इसके लिए मैंने आपके लिए एक छोटा सा विजुअल बनाया है। अब हम उस विजुअल के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे कि ये एक्चुअल में दृष्टि है तो दृष्टि का कॉन्सेप्ट क्या है। अब दर्शकों, जैसे कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हो, ये एक ह्यूमन आई का मैक्सिमम, जिसको हम कहते हैं स्पेक्ट्रम है या कैपेबिलिटी है कि ह्यूमन आई कहां तक देख सकती है। आप यहां पर देख सकते हो कि ह्यूमन आई को यह दिखाया गया है कि 200 से 220 डिग्री ह्यूमन आई किसी भी बाहर की पिक्चर को कह लीजिए या बाहर के रेडियस में उतना देख सकती है। अब इसको अगर हम काफी प्रिसाइज करें तो ये क्या निकलता है। अब इस पूरे प्रोसेस को दर्शकों आप थोड़ा सा साइंस के माध्यम से समझने का प्रयास करो। अब साइंस कहती है कि field of view is the angular extent of the observable world, कि जिस चीज को हम देख सकते हैं उसका एक एक्सटेंट है, एक लिमिट है और उसको हम एंगल में मेजर करते हैं। So angular extent of the observable world that is seen at any given moment. In the case of optical instrument और सेंसर, अब ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट वो कैमरे का लेंस हो सकता है, हमारी ह्यूमन आई का लेंस हो सकता है। सो, उसमें कितना एंगुलर एक्सटेंट है कि जिससे हम बाहर की दुनिया को ऑब्जर्व कर सकते हैं या देख सकते हैं। It is a solid angle through which a detector is sensitive to electromagnetic radiation. It is further relevant in photography. अब दर्शकों, इसको हम फोटोग्राफी का प्रिंसिपल कहते हैं, देखने का प्रिंसिपल कह सकते हैं। अब लाइट भी दर्शकों इसी तरीके से चलती है। लाइट एक स्पेक्ट्रम में चलती है और उस स्पेक्ट्रम को आप जानते हो कि वो सेवन कलर्स का कॉम्बिनेशन बनता है, उस स्पेक्ट्रम में लाइट ट्रेवल करती है। सो लाइट भी एक स्पेक्ट्रम में ट्रेवल करती है और हमारे ह्यूमन आई का भी एक लिमिटेड पोटेंशियल है जिसमें हम बाहर की दुनिया को ऑब्जर्व कर सकते हैं, एक एक्सटेंट तक ही देख सकते हैं।
अब ह्यूमन आई का, जैसे मैंने कहा, ये जो पिक्चर आपको बता रही है, अब थोड़ा सा आप एकेडमिकली साइंस क्या कहती है उसको भी देख लो। Each eye alone gives us रफली one thirty degree field of vision. हमारी जो सिंगल आई है ज्यादा से ज्यादा कहां तक देखती है? साइंस ने देखो एक्सपेरिमेंट से इन चीजों को टेस्ट किया पहले, फिर उन्होंने ये एंगल्स हमें दिए। एक सिंगल ह्यूमन आई 130 डिग्री तक विजन के फील्ड को कैप्चर कर सकती है। With two eyes we can see nearly 180 degree. So जो हमारे जैसे नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हैं, जो दोनों आंखों से देख सकते हैं, तो मैक्सिमम हम कहां तक देख सकते हैं? 180 डिग्री हमारा लिमिटेड विजन है। अब इसमें विजन को क्या हम दूर तक देख सकते हैं? देखो 180 डिग्री तक हम क्लियरली देख सकते हैं। Humans have slightly over 201, uh, 210 degree forward facing horizontal arc of the visual field. अब ये क्या है, आप देख रहे हो यहां पर, ये जो जैसे बाइनोकुलर का ही दिखाया गया है, बाइनोकुलर का मतलब क्या है? दो आंखों से देखने का। ये सिंगल आई का पोटेंशियल नहीं है। सिंगल आई से हम 120 डिग्री 130 डिग्री तक जा सकते हैं। जब दोनों आंखों से देखेंगे तो हम 200 से 220 डिग्री में जा सकते हैं विद बोथ आईज। अब ये चाहे ह्यूमन आई की बात कर लो और चाहे हम बात कर लें कि हम कैमरे की लेंस की बात है, मगर अब इसको हम जब थोड़ा बढ़ाने का प्रयास करते हैं तो वाइडर व्यू आता है। वाइडर व्यू में हम ये कह सकते हैं कि क्लैरिटी तो नहीं है, मगर हम उसको ऑब्जर्व तो कर रहे हैं। अब जैसे आप मेरी बैकग्राउंड पे ही देख सकते हो, अब इसमें ह्यूमन आई किन किन चीजों को कैप्चर कर रही है, जैसे आप देख रहे हो कि ये जो पेड़ है, पेड़ को आप क्लियरली देख सकते हो, टाइडल वेव्स आ रही हैं, यहां तक आप क्लियरली देख सकते हो। मगर ये जो पीछे आसमान में, अब ये जैसे जैसे हम डीप जाते जाएंगे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा। सो वो जो डिस्टेंस का दर्शकों खेल है, डिस्टेंस में एंगल तो बड़ा हो जाएगा मगर क्लैरिटी कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। ये हम ह्यूमन नॉर्मल लोगों की बात है। अब दर्शकों थोड़ा सा आगे चल के देखने का प्रयास करते हैं। अब ऋषियों ने सिर्फ तीन प्लैनेट्स को स्पेशल दृष्टियां दी। नेचुरल बात है, क्योंकि ऋषि सिर्फ धार्मिक लोग नहीं थे, धार्मिक तो वो थे ही, मगर धार्मिक होने के साथ साथ वो साइंटिफिक रिसर्चर्स भी थे। साइंस के सारे प्रिंसिपल्स वो अपनी हर एकेडमिक्स के बीच में लाते थे। बिना साइंस के, बिना लॉजिक्स के वो बात ही नहीं करते थे। अब दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र हमें उन ऋषियों द्वारा मिल गया। अब जब वो मिल गया तो उसके प्रिंसिपल्स भी हमें मिले, जिन प्रिंसिपल्स में ये कहा गया कि तीन प्लैनेट्स, Saturn, Jupiter और मार्स, इन तीन के पास स्पेशल दृष्टियां हैं। अब स्पेशल दृष्टि अगर ऋषियों ने कही या उसके बारे में हमें बताया तो इसके पीछे कुछ डीप साइंटिफिक लॉजिक्स होने चाहिए। और जब हम ह्यूमन आई के हिसाब से देखें, अब दर्शकों, अब शनि को भी देवता बनने से पहले, अब देवता हम कहते हैं कि जी शिव ने आशीर्वाद दे दिया, विष्णु जी ने आशीर्वाद दे दिया, ब्रह्मा जी ने आशीर्वाद दे दिया, या देवताओं के देवता इंद्र ने आशीर्वाद दे दिया। तो जब किसी को आशीर्वाद मिल गया और उस इंसान को देवता का स्टेटस मिल गया, हम कहते हैं कि ये ह्यूमन से थोड़ा सा बड़ा हो गया। मगर दर्शकों, उस स्टेटस की वजह से वो बड़ा तो हो गया, मगर बेसिकली जब कॉन्शियसनेस, चेतना या लाइफ की बात आती है तो लाइफ तो ह्यूमन लाइफ ही है, और ह्यूमन लाइफ है तो शनि के पास भी जो आंखें होंगी, नेचुरल बात है वो ह्यूमन आईज ही होंगी। अब ह्यूमन आई देखने का मैक्सिमम हम कहां तक देख सकते हैं? 210 डिग्री तक ही देखा जा सकता है। दोनों आंखों से नॉर्मली क्लियरली हम 180 डिग्री तक देख सकते हैं। मगर जब देवताओं ने कह लीजिए, भगवान शिव ने कह लीजिए, शनि को स्पेशल ब्लेसिंग दे दी, आशीर्वाद दे दिया, तो उससे, उस आशीर्वाद से कुछ दृष्टि, या हम कह सकते हैं कि कुछ दिव्य दृष्टि भी उनको मिल गई। अब दर्शकों, ये इंटरेस्टिंग चीज है, डीप है, मगर इसको आपको समझना होगा कि स्पेशल दृष्टि का मीनिंग क्या है ऋषियों द्वारा। अब उन्होंने क्या दिया कि शनि को तीन दृष्टियां उन्होंने दी। पहली दृष्टि उन्होंने बोली कि थर्ड हाउस पर जाती है। दूसरी दृष्टि उन्होंने बोली वो नॉर्मल है, वो सबके पास होती है, और वो कौन सी है? सेवंथ दृष्टि। अब जो तीसरी स्पेशल दृष्टि है वो टेंथ हाउस तक जाती है। सो, अब यहां पर एक बात दर्शकों समझने की है कि हमारा ह्यूमन आई का जो पोटेंशियल, मैक्सिमम पोटेंशियल है, जिसको हम ऑब्जर्वेबल लिमिट कह सकते हैं, वो है 210 डिग्रीज। अब उसी चीज को हम ज्योतिष शास्त्र को साइंस के साथ जब मिला के देखने का प्रयास करते हैं तो दर्शकों आप इसको यहां पर समझिए। अब जैसे ही आप इसको समझोगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। अब जैसे ये कुंडली आपके सामने बनी हुई है, इस कुंडली में को हमने क्यों लिया, इसके पीछे भी साइंटिफिक लॉजिक है। दर्शकों, ऋषियों ने हमें कहा कि समझने के लिए आपको काल पुरुष चार्ट लेना पड़ेगा। अब काल पुरुष चार्ट है, आप देख सकते हो एक नंबर का चार्ट ये आपके सामने बन गया। एरीज असेंडेंट कह लीजिए, अब एरीज असेंडेंट चार्ट में हमें काल पुरुष चार्ट में कहा गया कि शनि दशम भाव के स्वामित्व है, लॉर्डशिप उनकी कहां पर है? प्राइमरीली टेंथ हाउस यानी कि दशम भाव में है। सो ये जो टेंथ हाउस है दर्शकों, आप देख सकते हो कि ये शनि का लॉर्डशिप का हाउस है। अब लॉर्डशिप का हमें यहीं से देखना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा कि ये शनि का घर है। जब शनि के घर से हम देखेंगे तो पहली दृष्टि कहां जाएगी वो आप देख सकते हो, ये जा रही है कहां पे? ट्वेल्थ हाउस पे, क्योंकि ये तीसरी दृष्टि। तो तीसरी दृष्टि के बाद दर्शकों, अब नॉर्मली सेवंथ एस्पेक्ट यानी कि जो सीधी दृष्टि है वो तो यहां पर आ ही गई, ये तो बहुत क्लियर है आपके सामने। और जो तीसरी स्पेशल दृष्टि है, दसवीं दृष्टि टेंथ एस्पेक्ट, वो जा रही है कहां पर? सेवंथ हाउस में। अब दर्शकों, यहीं से शनि की बहुत सी चीजें क्लियर होती हैं। कैसे? अब ये एक तरीके से शनि का आप कह सकते हो ये विजुअल एक स्पेक्ट्रम बन गया। अगर हम इसको देखेंगे तो ये हमारा शनि का स्पेक्ट्रम बन गया, यानी कि शनि यहां से लेकर यहां तक ही देख सकता है। अब ये शनि की देखने की दृष्टि का ऑब्जर्वेबल लिमिट बन गई, यानी कि ट्वेल्थ हाउस से लेकर अगर हम कहेंगे कि कहां तक गई, वो गई सेवंथ हाउस तक। सो आठ भाव शनि की दृष्टि ने कवर कर लिए। अब आठ भाव शनि के कवर हो गए तो हम कह सकते हैं कि ये कितने डिग्री का हुआ? एक भाव कितने डिग्री का होता है? तीस डिग्री का। आप सीधा सीधा समझिए ये तीस डिग्री का भाव है। अब तीस डिग्री के भाव में आपको क्लियरली समझ आना चाहिए, तीस डिग्री मल्टीप्लाइड बाई एट, ये कितना हो गया? टू फोर्टी डिग्रीज। अब आप देखो, ये देवता बनने के बाद का बात आई। हमारी ह्यूमन आई कहां तक देख सकती थी? दो सौ दस डिग्री तक। शनि देवता को देखने के बाद क्या मिला? दो सौ चालीस डिग्री तक देखने की कैपेबिलिटी मिल गई। अब दर्शकों, अब ये चीज आप अपने ऊपर भी ले सकते हो, क्योंकि हम ह्यूमंस के पास ही पोटेंशियल है कहीं तक भी पहुंचने का। आप उतनी मेहनत कर लो, देवता के स्टेटस तक जा सकते हो। देवता के स्टेटस पर जाकर आप कुछ भी इस तरह की अचीवमेंट्स भी ले सकते हो, मगर ये थोड़ा सा सब्जेक्ट से डिस्ट्रैक्शन है, क्योंकि आज हम सिर्फ दृष्टियों को ही क्या कर रहे हैं, उनके ऊपर दृष्टिपात कर रहे हैं, उसको ही डिस्कस कर रहे हैं। अब यहां पर दस Saturn covers the visual angle from third house to tenth house, making it complete vision of 240 degrees.
Making it a logical extra visual powers given to Saturn. अब ये लॉजिक्स हैं दर्शकों। मैंने क्यों कहा था कि ऋषि लॉजिकल साइंटिस्ट भी थे। जब वो लॉजिकल साइंटिस्ट हैं तो वो तो लॉजिक की बात करेंगे। तो शनि का लॉजिक अब दर्शकों क्या हुआ? शनि का लॉजिक है कि शनि के पास दृष्टि है टू फोर्टी डिग्रीज की। अब टू फोर्टी डिग्रीज की विजुअल लिमिट आप कह सकते हो है। इससे आपको दर्शकों एक तो बात क्लियर समझ आ गई कि शनि यहां से यहां तक देख सकता है, यह शनि की विजुअल लिमिट है। अब इसी के अंदर दर्शकों शनि को ऋषियों ने सही तरीके से डिफाइन भी कर दिया। वो कैसे डिफाइन कर दिया, अब आप क्लियरली समझना। अब कोई भी लिमिट है, कोई स्पेक्ट्रम है, हम कहते हैं लाइट का स्पेक्ट्रम है, वायलेट से शुरू होता है रेड तक जाता है। मगर कोई भी कलर दर्शकों जहां से शुरू होगा, ये लाइट का प्रिंसिपल है, स्टार्टिंग में पावर कम होती है, धीरे धीरे वो कलर बढ़ता है। आप ड्राइंग करते हो, ड्राइंग में ऐसे ही होता है कि स्टार्टिंग में कलर थोड़ा सा आपको लाइट ही फील होगा। अब यही दृष्टि के साथ है। जब भी हम, ये आपने नॉर्मली ऑब्जर्व भी किया होगा कि जब भी हम कैजुअल दृष्टिपात किसी चीज के ऊपर करते हैं तो वो चीज क्लियरली हमें दिखाई नहीं देती, मगर जब उसी चीज के ऊपर हम फोकस करते हैं, कॉन्सेंट्रेट करते हैं, वो चीज क्लियरली दिखने लग जाती है। सो, शनि की पहली दृष्टि दर्शकों कंपैरेटिवली कमजोर है, कैजुअल लुक है। अब ये जो कैजुअल लुक है दर्शकों, इसके अंदर बहुत बड़ा लॉजिक छिपा हुआ है कि कैजुअल लुक क्यों है। हर चीज के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगना चाहिए जब भी कोई बात करी जाए। तो दर्शकों इस स्टेटमेंट के ऊपर कि जो शनि को पहली दृष्टि मिली, तीसरी दृष्टि अब वो कहां गई? वो आपके ट्वेल्थ हाउस पर। ठीक है, ट्वेल्थ हाउस पर जाने का मतलब ट्वेल्थ हाउस किसका है? ट्वेल्थ हाउस दर्शकों ये मृत्यु भाव है, और मृत्यु के साथ शनि का संबंध कैसे है? ये सबसे इजीएस्ट संबंध है। तभी मैंने क्यों कहा ये कैजुअल दृष्टि है। क्यों? क्योंकि शनि का दूसरा नाम दर्शकों क्या है? शनि का दूसरा नाम है काल। काल को हम समय से भी लेते हैं, काल को हम लाइफ की लॉन्जिविटी से भी लेते हैं। सो, लाइफ का अंत कहां है? लाइफ का अंत मृत्यु भाव ही तो है। मगर मृत्यु भाव तो शनि का एक नेचुरल सब्जेक्ट हो गया। सो, उसके ऊपर तो शनि को कोई बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल या हम कह सकते हैं बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत ही नहीं है। सो, पहली दृष्टि दर्शकों मृत्यु भाव पर जाएगी तो वो कैजुअल दृष्टि ही होगी।
एक तरीके से कैजुअल देख लिया कि ठीक है, ये तो रोज का सब्जेक्ट है। अब जैसे डॉक्टर्स के लिए हॉस्पिटल में जाना, पेशेंट्स की पेन को देखना, इवन पेशेंट्स की डेथ को भी देखना, वो एक कैजुअल नॉर्मल बात होती है। इसी तरीके से शनि भी अब मृत्यु या मृत्यु भाव से संबंधित जितनी भी चीजें हो सकती हैं उसको कैसे देखेगा? आप उसको एक ह्यूमन समझो कि आप ही शनि हो। अब शनि हो तो कैसे देखोगे? तो भाई, तो शनि का मतलब क्या है? शनि क्योंकि मेडिकल के साथ भी रिलेट करता है, वो चलिए बाद का सब्जेक्ट है, वो जब हम प्लेनेट डिस्कस करेंगे तब देखेंगे उस चीज को। तो शनि नाम का डॉक्टर जब अपने हॉस्पिटल में मृत्यु को होते हुए किसी पेशेंट में देखेगा तो वो कैसे देखेगा? उसके लिए ये एक नेचुरल रूटीन का सब्जेक्ट होगा, तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत उसे नहीं पड़ेगी। अब दर्शकों, ये हुआ ट्वेल्थ हाउस। अब ये कैजुअल दृष्टि है, मगर शनि का स्पेक्ट्रम यहां से चालू हो गया, शुरुआत हो गई शनि की दृष्टि की। अब शनि की दूसरी दृष्टि स्पेक्ट्रम में कौन से भाव पर जाएगी? पहले ट्वेल्थ के बाद ये जा रही है आपके फर्स्ट हाउस पर। अब फर्स्ट हाउस में हम जानते हैं कि शनि डेबिलिटेट करता है दर्शकों। इंटरेस्टिंग चीजें हैं, शनि पूरा आपको यहीं से समझ आ जाएगा। अब शनि फर्स्ट हाउस में डेबिलिटेट करता है, क्यों? क्योंकि यहां पर दृष्टि कमजोर है। कैजुअल दृष्टि के बाद अब थोड़ा सा फोकस आया है, सो ये शनि यहां पर कमजोर दिखेगा ही दिखेगा। अब शनि का स्ट्रेंथ कहां पर है? यहां से शनि बढ़ना शुरू करेगा, घूमते हुए यहां तक आ जाएगा। अब ये जो शनि का आगे जाने का है फोर्थ हाउस, फोर्थ हाउस में शनि दर्शकों मैक्सिमम स्ट्रांग हो जाएगा। इसी वजह से आप देखोगे फोर्थ हाउस सुख स्थान भी है, क्योंकि कर्म से सुख पैदा भी तो होता है ना। और फोर्थ हाउस के साथ जो माता भूमि वाहन की बात है, अब यहां पर वो जो पकड़ जिसको हम कहते हैं इंटेलिजेंस, मोह, माया की पकड़, चीजों के साथ हम अपने आप को पकड़ लेते हैं, ये मेरा घर, ये मेरी माता, ये मेरा वाहन। अब आप देख सकते हो, क्योंकि अब वो कर्म के थ्रू ही आई हुई चीजें हैं। तो यहां पर शनि दर्शकों स्ट्रांग हो जाता है। अब स्ट्रांग है, मगर वैसे हम देखते हैं कि यहां पर शनि स्ट्रांग नहीं है। मगर दर्शकों एक बात आप क्लियरली समझ लो, कि ये शनि की सातवीं दृष्टि है और सातवीं दृष्टि सुख पर आ जाए। अब इसके पीछे भी आप ऋषियों के उस लॉजिक को समझने का प्रयास करिए कि उन्होंने सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट दृष्टि सुख स्थान पर क्यों दी। तो उन्होंने सीधी बातें कही, ना इमोशंस में, ना माता में, ना भूमि में, ना वाहन में, ना घर में। अब यहां पर श्लेषा नक्षत्र भी आता है, यानी कि विचारों के उस खेल में आपको इंटेलिजेंस नहीं बनानी। अब शनि का एक नाम डिसिप्लिन भी तो है, तो आपको इन सभी चीजों में डिसिप्लिन्ड तरीके से जीवन जीना है। तो शनि फोर्थ हाउस में आपको मैक्सिमम डिसिप्लिन्ड बनाना चाहता है। अब ये आप समझ लीजिए, यहां पर शनि फुल वैल्यू हो गया, हाईएस्ट पोटेंशियल। अब उसके बाद शनि का प्रभाव, शनि का स्पेक्ट्रम थोड़ा सा वीक होना शुरू होगा और ये वीक होते होते ये जो सेवंथ से लेकर गति करता हुआ टेंथ हाउस पर आएगा। देखो, अब चाहे वो वीक है, हम कहते हैं कि कोई भी चीज अपने एंड पर जाकर सबसे ज्यादा स्ट्रांग होती है। हम कहते हैं ना कि दिया बुझने से पहले दिए की लौ सबसे ज्यादा पावरफुल हो जाती है। अब दर्शकों, ये ज्ञान की बातें हैं। ज्ञान की बातों को जब साइंस के साथ जोड़ोगे तो आपको बढ़िया चीजें मिलती हैं। तो यहां पर सेवंथ हाउस में शनि सबसे ज्यादा पावरफुल हो गया, एग्जॉल्ट कर गया। आप इसको दूसरे तरीके से भी देख सकते हो। सेवंथ हाउस दर्शकों किसका है? ये है तुला, शुक्र, यानी कि ऋषियों ने आपको क्या शिक्षा दी शनि के द्वारा? उन्होंने ये शिक्षा दी कि आपको तुला, शुक्र, लग्जरीज, कंफर्ट्स, इसमें बैलेंस बनाना है। अब आप समझिए शनि का काम क्या हुआ? आपको फोर्थ हाउस में डिसिप्लिन दे दिया, आपको सेवंथ हाउस में बैलेंस बनाने का खेल बता दिया, और मृत्यु भाव में क्या किया, एक कैजुअल सी अप्रोच डाल दी। अब ये स्पेशल दृष्टियां हैं, मगर इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि स्पेशल दृष्टि वो सिर्फ तीसरे भाव पर ही देखेगा, वो सिर्फ सातवें पर ही देखेगा। दर्शकों, आप अपनी ह्यूमन आई के हिसाब से सोचो कि अगर शनि देख रहा है तो शनि यहां से लेकर यहां तक वो पूरा देख रहा है। ये शनि का, जिसको हम कहते हैं एंगल है, ऑब्जर्वेबल एंगल है। अब ये ऑब्जर्वेबल एंगल में भी दर्शकों एक चीज सीखने समझने की है।
जो लोग ये समझते हैं कि शनि सिर्फ तीसरे भाव को देखता है, मैं ये कहता हूं वो एक तरीके की अंधभक्ति वाली बात है कि हम लकीर के फकीर हैं कि ऋषियों ने कह दिया तीसरा भाव तो हमने कहा तीसरा भाव, आगे पीछे ना सोचना ना समझना, लॉजिक की तो बात ही छोड़ दो। अब ऋषियों ने बोला कि ये आपका ऑब्जर्वेबल लिमिट है भाई, ये आपकी देखने की क्षमता है, कैपेबिलिटी है। आप तीसरे से देखना शुरू कर रहे हो और टेंथ हाउस तक जा रहे हो। ये आपका कर्म क्षेत्र है दर्शकों। अब आप कर्म क्षेत्र, इसके अंदर दर्शकों रिसर्च की एक बहुत डीप फाइंडिंग आएगी। अब मेरी बातों को बहुत ध्यान से समझना, सुनने की प्रयास करना। अब क्या है, अब ये शनि की ऑब्जर्वेबल लिमिट है, देखने की क्षमता है कि वो कहां तक देखेगा, ट्वेल्थ हाउस से लेकर दशम भाव ना सॉरी सप्तम भाव तक। ये 240 डिग्री का उसका व्यू एंगल है, यानी कि वो मृत्यु को ऑब्जर्व कर रहा है। कैजुअल चाहे अप्रोच कैजुअल है, मृत्यु को देख रहा है। आपके फर्स्ट हाउस यानी कि आपके शरीर को देख रहा है, तो शनि का कंट्रोल आपके शरीर के ऊपर है और शनि की एनर्जी, शनि की दृष्टि वहीं से तो शुरू हो रही है कि भाई मृत्यु के बाद अब आपको नया जन्म मिल गया, तो नए जन्म में मृत्यु तो आपकी पिछले जन्म का सब्जेक्ट हो गया, मगर नए जन्म में अब आपकी जिम्मेवारी बन गई कि आपको अपने शरीर को अच्छा हेल्दी बनाना है। सो फर्स्ट हाउस में जो हेल्थ के पीछे, चाहे आप कह सकते हो कि पोटेंशियल क्या है, शनि यहां पर डेबिलिटेट है, मगर एक बात तो है, शनि का मतलब ही क्या है, डिसिप्लिन, हार्डवर्क, मेहनत। अब ये मेहनत का खेल कहां पर है, मेहनत क्या करेगी, आपके शरीर को स्ट्रांग ही तो बनाएगी। और शनि आपके सेकंड हाउस, आपके थर्ड हाउस, थर्ड हाउस में हम कह देते हैं कि शनि कारक है, फोर्थ हाउस में हम कह देते हैं कि शनि की सीधी दृष्टि आ रही है, फिफ्थ हाउस आपके बच्चे, आपकी सेकेंडरी एजुकेशन या कॉलेज एजुकेशन, या उसके साथ ही अब आप देखोगे कि ये सिर्फ एजुकेशन की बात नहीं है, यहां पर आपके रिलेशंस, आपकी शादी, अब ये भी तो एक सब्जेक्ट है ना। तो जब हम इस सब्जेक्ट के ऊपर चलेंगे, अब इसी के अंदर दर्शकों इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि sixth house, sixth house, sixth house में रोग ऋण शत्रु। अब दर्शकों रोग ऋण शत्रु हम कहते हैं ना कि छठे भाव में शनि अगेन कारक है।
स्ट्रांग है, चाहे दूसरे तरीके से है, मगर रोग ऋण शत्रु को ओवरकम करने के लिए शनि की आशीर्वाद, शनि की ब्लेसिंग्स चाहिए। और वो अगर रोग ऋण शत्रु है तो वो कर्मों के द्वारा ही तो उसे ओवरकम किया जा सकता है। और सप्तम भाव में तो शनि एग्जॉल्ट ही कर रहे हैं भाई। तो ये जो चीज है कि शनि की, आप देखो इस व्यू एंगल से ही, यानी कि जो शनि की ऑब्जर्वेबल लिमिट है उसी से शनि की डेबिलिटेशन, शनि की एग्जॉल्टेशन, शनि का मैक्सिमम प्रभाव फोर्थ हाउस के ऊपर। अब फोर्थ हाउस के ऊपर दर्शकों, वो बात कहनी मेरे जहन से निकल गई क्योंकि हम दूसरी बातें कर रहे थे, वो माता भूमि वाहन के बीच में चले गए। अब फोर्थ हाउस के बीच में आप देखोगे कि पुष्य नक्षत्र भी तो है। अब पुष्य नक्षत्र आपके फोर्थ हाउस में ही तो पड़ा है, उसका लॉर्ड शनि ही तो है। सो शनि की प्रेजेंस दर्शकों उसके व्यू एंगल से ही तो बन गई, उसके देखने का जो स्पेक्ट्रम है उसी से क्रिएट हो गई। अब यहीं से दर्शकों क्वेश्चन निकलेगा कि सर हम अपने चार्ट में कहां से देखें? आप दर्शकों आपके चार्ट में शनि जहां भी प्रेजेंट है, आप उसी तरीके से ये थर्ड से लेकर टेंथ तक का ये आप बना लीजिए स्पेक्ट्रम, उसकी दृष्टियों को अपने चार्ट पर मार्क कर लो और उसके बाद आप समझ लो कि शनि की दृष्टि अब इन आठ भावों के ऊपर तो है, और जिस आठ भावों के ऊपर शनि की दृष्टि है उससे दर्शकों आप क्या कोई भी नहीं बच सकता। शनि की दृष्टि देखिए, अब यहां पर सच्चाई की बात है, ऋषियों ने कहा यह दृष्टि थोड़ी सी क्रूर है, बिना इमोशंस की है, इसमें कोई फेवर नहीं, कोई फ्लेक्सिबिलिटी भी नहीं। यहां पर आपके कर्मों के हिसाब से सीधा सीधा प्लस माइनस अच्छा बुरा जो भी आपका फल बनता है वो आपको दे दिया जाता है। अब दर्शकों यहां पर ही एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज निकल आई, और वो क्या निकल आई कि शनि की दृष्टि से जो जो चार भाव बचते हैं अब वो कौन से हुए? इंटरेस्टिंग है ये बात। अब यही तो बात होती है, शनि की दृष्टि से जो चार भाव दर्शकों बच रहे हैं वो कौन से बचे? आप देखिए, एक तो ये इलेवेंथ हाउस बच गया, एक टेंथ हाउस जहां पे शनि खुद है वो बच गया। अब वो बचा या नहीं बचा ये बाद में डिस्कस करेंगे। एक नाइन्थ हाउस बच गया और एक एट्थ हाउस बच गया।
इसको आपको मैं अब दोबारा समझा देता हूं, पुरानी ड्राइंग्स को क्लियर कर देता हूं। अब इसमें बचे कौन कौन से? Eleventh house, tenth house, ninth house और आपके लिए आपका एट्थ हाउस। अब ये हाउस आपके बचे। अब इलेवेंथ में दर्शकों वो कैसे बच गया? शनि की दृष्टि से। देखो अब शनि की कहते हैं, हम कहते हैं थोड़ी सी क्रूर है दृष्टि, स्ट्रांग है, शार्प है, तीखी है, आप जो मर्जी वर्ड्स यूज कर लीजिए। अब इलेवेंथ हाउस किसका है? इच्छा पूर्ति का हाउस है, आपको फल देने का हाउस है। सो फल देने के हाउस में दर्शकों जो भी कर्मों के थ्रू, अब शनि का डोमेन आपने समझ लिया, ट्वेल्थ हाउस से लेकर एट, सेवेंथ हाउस तक, इन आठ भावों में जो कर्म आपने किए उन कर्मों का फल आपको कहां पे मिलेगा? आपको फल मिलने वाला है इलेवेंथ हाउस में। अब कौन सा फल? अब दर्शकों यही तो खास बात थी। अब कौन सा फल? यानी कि इन सभी भावों का क्यूमुलेटिव फल जो यहां से शुरू हुआ, यहां तक गया, यहां तक गया, ये आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, या इसको आप ले लीजिए यहां तक गया। सो, ये जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है ये आपको मिला आपके इलेवेंथ हाउस से। अब इसमें दो भाव और बच गए आपका, ये नाइन्थ हाउस। दर्शकों नाइन्थ हाउस को हम कहते हैं ये आपका भाग्य का स्थान है, ये आपके धर्म का स्थान है। मगर जो सबसे बड़ी बात है इसमें मूल नक्षत्र है। मूल नक्षत्र का मतलब क्या हुआ? ये दर्शकों आपका स्वभाव है, आपकी इनर नेचर है। इनर नेचर कहां से बनती है? पिछले जन्मों से जो कुछ भी हम इकट्ठा करके लाए उसी के हिसाब से हमारी इनर नेचर बन जाती है। सो इनर नेचर, क्योंकि शनि आपके प्रेजेंट लाइफ के कर्मों को, सो हम कह सकते हैं कि शनि वर्तमान में अपना दृष्टि दिखाता है, वो जो व्यूइंग एंगल है वो वर्तमान का है। मगर नाइन्थ हाउस में तो पास से चीजें निकली हुई, जो भी पास में हमने एक्वायर कर लिया दर्शकों वही हमारा भाग्य है, वही हमें मिला। सो इसी वजह से वो शनि की व्यू एंगल से बाहर हो गया, देखने की जो एक एंगल बना था उससे वो बाहर हो गया। अब दर्शकों एट्थ हाउस कैसे बच गया, ये इंटरेस्टिंग बात है। अब यहां पर हमारा जो स्पिरिचुअलिटी वाले लोग हैं उनका खेल है। दर्शकों एट्थ हाउस को हम कहते हैं ये स्पिरिचुअल हाउस है। अब स्पिरिचुअल हाउस है, डेफिनेट बात है, हम कहते हैं क्यों? क्योंकि यहां साधना है, यहां गहन अंधकार है। क्यों? क्योंकि सेवंथ में शनि अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल ले गया।
अब दिए की लौ बुझ गई, कर्मों का खेल खत्म हो गया। जब कर्म खत्म होते हैं तो दर्शकों हम क्या करते हैं? साधना शुरू होती है। हमारी इनर जर्नी, अंदरूनी यात्रा वो स्टार्ट हो जाती है। और जैसे ही इनर यात्रा स्टार्ट होती है, आप देखिए क्या होता है साधना में। वो जो अंधेरी गुफा की बात करते हैं हम लोग स्पिरिचुअलिटी में, उसको हम साक्षी भाव से देखने लग जाते हैं और वहीं से हम ये भी ले लेते हैं कि कुछ चीजों के लिए ये मृत्यु भाव भी होता है, यानी कि दुनियावी चीजों के लिए। अब दर्शकों आप क्लियरली समझ सकते हो कि शनि का संबंध वर्तमान से है। सो वर्तमान में जो प्रेजेंट, जो हमारा जीवन है, जो वर्तमान है, तो आप कह सकते हो कि लिमिट है ये। जहां तक शनि देख सके वहीं तक आप कर्म कर सकते हो। जहां शनि नहीं देखता, अब वहां से आपकी साधना निकलेगी, आपका भाग्य निकलेगा, आपका कर्म निकलेगा और कर्म का फल निकलेगा। अब दर्शकों ये देखिए क्यों मैंने कहा था कि जब साइंस और रिलीजन इकट्ठे होते हैं, और साइंस भी कौन सा, जो लॉजिक बेस्ड साइंस है, तो शनि सही तरीके से समझ भी आएगा, शनि का डोमेन भी आपको समझ में आएगा। और तभी मैं पिछले वीडियोस जो दर्शक मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो मेरे इस दृष्टिकोण को जानते हैं, समझते हैं। मैं हमेशा यही बात कहता हूं कि किसी भी चीज को आप अंधविश्वास के तरीके से मत लीजिए, हर चीज के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाइए, उसको समझने का प्रयास करिए। और ज्योतिष को कोई परमात्मा, कोई दैवीय, कोई अपने से ऊपर का या दूसरी दुनिया का सब्जेक्ट मत समझिए, इसको वो अंधविश्वास की श्रेणी से निकालिए। ये आपके जीवन का सब्जेक्ट है, इसको अपने जीवन से जोड़ दीजिए। तो दर्शकों जब भी हम जीवन से जोड़ेंगे तो क्या होगा दर्शकों, तो आप क्लियरली समझ सकते हो। जैसे ही हम किसी भी चीज को अपने जीवन से जोड़ते हैं तो भाई हमारे जीवन में जो लिमिटेशंस हमारी हैं, आप देखोगे वो उनकी भी लिमिटेशंस है। हम देख सकते हैं एक लिमिट तक, अनलिमिटेड हम भी नहीं देख सकते। जब हम अनलिमिटेड नहीं देख सकते दर्शकों, तो भाई शनि कैसे देख पाएगा? शनि भी हमारे जैसा ही था, ठीक है, मेहनत करी, साधना करी, भगवान शिव प्रसन्न हो गए, आशीर्वाद मिल गया, उसका व्यू एंगल बड़ा हो गया। तो व्यू एंगल बड़ा हो गया, साथ में कर्मों का फल। वैसे देखा जाए दर्शकों, हमारे जीवन के अंदर, हमारी लाइफ में जब तक हम कर्म कर रहे हैं, हम कह सकते हैं कि भाई हम शनि के परव्यू में हैं। और वैसे भी जीवन के, क्योंकि जीवन 360 डिग्री का है, 360 डिग्री में से 240 डिग्री तो शनि के कंट्रोल में ही तो है।
सिर्फ 120 डिग्री आप कह सकते हो कि 33% जीवन शनि की दृष्टि से बाहर जाता है। अब शनि की दृष्टि से बाहर जाता है दर्शकों, यहीं से शनि की दूसरी डेफिनेशन क्लियर होती है। अब शास्त्रों में शनि को क्या कहा गया? शास्त्रों में शनि के बारे में बोला गया ये आपका अंतर्मन है, ये आपका अंतःकरण है। जैसे ही इनर जर्नी स्टार्ट होती है, बाहर का कार्मिक वर्ल्ड खत्म, बाहर का कर्म नहीं, मगर साधना जब हम करनी स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे साधना चलनी शुरू हो जाती है। अब वो एक ऐसा कर्म है जो आप चाहकर नहीं कर रहे मगर हो रहा है। जैसे सांस आप चाहकर नहीं ले सकते, सांस चल रही है, आपकी हृदय धड़क रहा है, आपके कहने से आपके करने से वो रुकने वाला नहीं है। इसी तरीके से दर्शकों, जब साधना आप शुरू करते हो, शुरू में वो एक कर्म का बात है, मगर धीरे धीरे उसके बाद उसमें कोई कर्म नहीं, साधना फिर आपका एक स्वभाव बन जाता है, साधना अंदर से चलनी शुरू हो जाती है। तो ये शनि की अंतर जर्नी, इनर जर्नी, यानी कि पहले शनि बाहर की दुनिया की तरफ, बाहर की दुनिया को आठ भाव और अंदर की दुनिया को अब वो दूसरे भाव। सो तभी शनि का दूसरा नाम क्या दिया गया? अंतर्मन या अंतःकरण। सो दर्शकों, आज की वीडियो में मैंने शनि की दृष्टि से शनि के उस साइंटिफिक एस्पेक्ट को समझाने का प्रयास किया जिसके माध्यम से आप ये समझ पाओ कि शनि हमारे जैसा है, हमारे जीवन का ही हिस्सा है और उस जीवन के हिस्से को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आप भी दर्शकों शनि को अपने चार्ट में इसी तरीके से अप्लाई करिए, अपने जीवन को समझने का प्रयास करिए। अब दर्शकों, जो निवेदन हर वीडियो के अंत में मैं सबसे करता हूं, इस वीडियो में भी कर रहा हूं, हाथ जोड़कर आप सबसे निवेदन है कि Astro Intelligence आपका अपना चैनल है, वैदिक ज्ञान का चैनल है, वैदिक ज्ञान के साथ साइंस को मिलाकर नई चीजें, नई रिसर्चेस लेने का चैनल है। इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा दर्शकों आपका प्यार चाहिए। आप ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, घर घर तक पहुंचाइए। और जो दर्शक अपने चार्ट्स मुझसे एनालाइज करवाना चाहते हैं, अपने चार्ट्स के मतलब कुछ लोगों के जीवन के ऐसे प्रश्न होते हैं जो वो नॉर्मल दूसरे लोगों से डिस्कस नहीं करना चाहते मगर चार्ट के माध्यम से समझना चाहते हैं। दर्शकों, जितने भी डीप से डीप आपके क्वेश्चंस होंगे, देखिए मेरा सब्जेक्ट, क्योंकि मैं एक टीचर भी हूं, एक डॉक्टर भी हूं और साथ में स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पर भी हूं, सो मैं आपसे आशा करता हूं कि जो आपके जीवन के डीपेस्ट प्रश्न हैं वो आप मुझसे करिए। सिंपल प्रश्नों के लिए आप किसी भी ज्योतिषी के पास, किसी भी एस्ट्रोलॉजर के पास जा सकते हैं। डीप प्रश्नों के लिए आप मुझे हमेशा याद करिए। प्रयास करूंगा कि जो कुछ भी ज्ञान परमात्मा की तरफ से मुझे मिला, मैंने अर्जित किया, उस ज्ञान को अपना बेस बनाकर मैं आपके क्वेश्चंस का समाधान देने का प्रयास करता हूं और ये करता रहूंगा। और दर्शकों, मुझ तक पहुंचने के लिए मेरा फोन नंबर एक ही है, that is nine triple eight one six double four eight zero. उसी के माध्यम से मुझसे संपर्क स्थापित कर सकते हो। सो, इसी तरह की दर्शकों अगली ज्ञानवर्धक वीडियो जिसमें प्रयास करूंगा कि JUPITER की दृष्टि को मैं आपको समझा पाऊं। सो, अगली वीडियो तक दर्शकों आप इंतजार करिए। तब तक बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार।